नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से हमारे इस channel the power of Om पर। दोस्तों, अगर आप अपने जीवन में कुछ नया सीखने की इच्छा रखते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेवे। जय भोलेनाथ, जय बागेश्वर धाम। 30 या 31 अगस्त किस दिन मनाया जाएगा रक्षाबंधन, यहां जानिए सही डेट और राखी बांधने का शुभ मुहूर्त। लोगों में रक्षाबंधन की तारीख को लेकर असमंजस की स्थिति बनी हुई है, तो ऐसे में आइए जानते हैं कि रक्षाबंधन का त्योहार 30 या फिर 31 अगस्त आखिर किस दिन मनाई जाएगी। वहीं राखी बांधने का शुभ मुहूर्त क्या है। कहते हैं भाई बहन का प्यार इस दुनिया में सबसे खूबसूरत होता है। इसी प्यार को समर्पित है रक्षाबंधन का त्योहार। इस दिन बहनें अपने भाई की कलाई पर राखी बांधकर उसके सुख और समृद्धि की कामना करती हैं। वहीं भाई भी अपनी बहन को वचन देता है कि वो हमेशा उसके साथ रहेगा और उसकी रक्षा करेगा। हालांकि बदलते वक्त के साथ अब त्योहार मनाने के तरीके में भी बदलाव आ गया है। अब प्यार की डोरी से बनी राखी सिर्फ भाई की कलाई पर नहीं बल्कि बहन के हाथों में भी बांधी जा रही है। बहनें भी ताउम्र प्यार और साथ देने का वादा करते हुए अपनी बहन से राखी बंधवा रही हैं। तो आइए अब जानते हैं कि इस साल रक्षाबंधन का त्योहार किस मनाई जाएगी, क्योंकि हर साल की तरह इस बार भी इसकी तारीख को लेकर लोगों में असमंजस की स्थिति बनी हुई है। रक्षाबंधन 2023 की सही डेट क्या है? रक्षाबंधन का त्योहार हर साल सावन के आखिरी पूर्णिमा के दिन मनाई जाती है। पिछले साल की तरह इस बार भी रक्षाबंधन एक नहीं बल्कि दो दिन मनाई जाएगी। दरअसल इस बार राखी के पर्व पर भद्रा का साया है। ऐसे में राखी बांधने का मुहूर्त 30 अगस्त की रात से शुरू होगा, जो कि अगली सुबह तक रहेगा। तो इस तरह साल साल 2023 में 30 और 31 अगस्त दोनों दिन रक्षाबंधन का त्योहार मनाया जाएगा। रक्षाबंधन 2023 का शुभ मुहूर्त सावन माह के शुक्ल पक्ष की पूर्णिमा तिथि प्रारंभ 30 अगस्त 2023 को रात दस बजकर अट्ठावन मिनट से शुरू पूर्णिमा तिथि समापन 31 अगस्त 2023 सुबह सात बजकर पांच मिनट पर रक्षाबंधन की तिथि। 30 और 31 अगस्त 2023 भद्रा का समय। भद्रा प्रारंभ 30 अगस्त 2023 को सुबह दस बजकर अट्ठावन मिनट से शुरू भद्रा समाप्त रात नौ बजकर एक मिनट पर 30 अगस्त 2023 राखी बांधने का शुभ मुहूर्त। 30 अगस्त 2023 को रात नौ बजकर एक मिनट से 31 अगस्त 2023 सुबह सात बजकर पांच मिनट तक रक्षाबंधन का महत्व। रक्षाबंधन का त्योहार भाई बहन के प्रेम का प्रतीक है। इस पावन दिन बहनें अपने भाइयों को राखी बांधती हैं। बदले में भाई अपनी बहन को उपहार और उसकी सदैव रक्षा करने का वचन देता है। एक पौराणिक कथा के मुताबिक जब श्रीकृष्ण ने सुदर्शन चक्र से शिशुपाल का वध किया था, उनकी उंगली में चोट आ गई थी। इसके बाद द्रौपदी साड़ी फाड़कर कृष्ण की उंगली पर पट्टी बांध दी थी। कहते हैं उस दिन श्रावण मास की पूर्णिमा थी। मान्यताओं के अनुसार बाद में इस दिन को रक्षाबंधन के त्योहार के रूप में मनाया जाने लगा।
गौरतलब है कि भगवान श्री कृष्ण ने चीरहरण के समय उसी कपड़े के टुकड़े से द्रौपदी की लाज बचाई थी। नोट: इस लेख में निहित किसी भी जानकारी, सामग्री, गणना की सटीकता या विश्वसनीयता की the power of Om channel गारंटी नहीं लेता है। विभिन्न माध्यमों, ज्योतिषियों, पंचांग, प्रवचनों एवं अन्यथाओं, धर्म ग्रंथों से संग्रहित कर ये जानकारियां आप तक पहुंचाई गई हैं। हमारा उद्देश्य महज सूचना पहुंचाना है। इसके उपयोगकर्ता इसे महज सूचना समझकर ही लें। इसके अतिरिक्त इसके किसी भी उपयोग की जिम्मेदारी स्वयं उपयोगकर्ता की ही रहेगी।